दोस्तों फाइनली आज आपके सामने है दो हज़ार तेईस की new Royal Enfield Hunter three fifty का metro rebel top model. Total तीन वेरिएंट के साथ ये बाइक आती है। जैसा कि ये top model है तो इसमें आपको तीन कलर ऑप्शन मिल जाता है, रेबल ब्लू जो कि अभी आप देख रहे हो, और दो आपको रेबल ब्लैक और रेबल रेड कलर देखने को मिल जाती है। अगर दो हज़ार तेईस में आप भी hunter थ्री फिफ्टी लेने वाले हो या लेने की प्लानिंग कर रहे हो तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा। क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं, माइलेज और टॉप स्पीड कितनी मिलती है, अभी इसके लेटेस्ट डिटेल में ऑन रोड कीमत क्या है, ये सारी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके की से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सेम आपको क्लासिक थ्री फिफ्टी वाले वेव की देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों अब मैं इसे लगा देता हूँ और चलते हैं इसके लेफ्ट हैंडल पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मोड का आपको बटन मिल जाता है, जिससे कि आपको कंसोल में trip A trip B set reset करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इंटीग्रेटेड आपको पासिंग और अपर डीपर की आपको स्विच मिल जाते हैं। नीचे आप टर्न इंडिकेटर की स्विच देख सकते हो, हॉर्न का स्विच मिल जाता है। वारंट यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरह के आपको हैंडल बार मिल जाते हैं मेट ब्लैक कलर फिनिश के साथ। इंटीग्रेटेड आपको इंजन किल और सेल्फ स्टार्ट की स्विच देखने को मिल जाती है। नीचे में आप हजार्ड लाइट की स्विच देख सकते हो दोस्तों। और अगर इसके कंसोल की बात करें तो सेम आपको मीटियोर थ्री फिफ्टी जैसे देखने को मिल जाते हैं। राउंड शेप के सेमी डिजिटल टाइप का आपको मीटर कंसोल मिल जाता है, जिसके ऊपर में आप स्पीडोमीटर देख सकते हो। और अगर इसके वार्निंग लाइट की बात करें तो यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर की वार्निंग मिल जाती है, लो फ्यूल अलर्ट देख सकते हो, लो बैटरी अलर्ट, यहाँ पे आपको गियर न्यूट्रल की वार्निंग, ए बी एस की वार्निंग, चेक इंजन की लाइट आपको देखने को मिल जाती है। और डिजिटली यहाँ पे आपको शो हो जाता है, ओडोमीटर देख सकते हो, ट्रिप ए ट्रिप बी आपको देखने को मिल जाता है, गियर शिफ्ट इंडिकेटर देख सकते हो, फ्यूल गज आपको मिल जाता है, डिजिटल क्लॉक आपको देखने को मिल जाती है, इंजन हीटिंग टेम्परेचर देख सकते हो जो कि काफ़ी अच्छी बात है, सर्विस ड्यू रिमाइंडर देखने को मिल जाती है। और दोस्तों इसके सेंटर में यहाँ पे आपको रॉयल इनफील्ड की ब्रांडिंग मिल जाती है। बाकी साइड में यहाँ पे आपको नेविगेशन के लिए स्पेस देखने को मिल जाता है, जो कि एक एसेसरीज का पार्ट है, जिसको कि आप लगवा के आप अपने फ़ोन को इस बाइक से कनेक्ट कर सकते हो। साइड व्यू मिरर की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरह के आपको देखने को मिल जाते हैं, राउंड शेप का आपको मिल जाता है। बाकी यहाँ से आप इस बाइक का दोस्तों पूरा फ्रंट प्रोफाइल का सेटअप देख सकते हो, कुछ इस तरह के यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। हेडलैम्प सेटअप की बात करें तो सेम आपको क्लासिक थ्री फिफ्टी वाले मिल जाते हैं, साठ बटा पचपन वाट एच फोर के हेलोजन बल्ब के यहाँ पे आपको सेटअप मिल जाते हैं, जिसके आगे में आप आर की ब्रांडिंग देख सकते हो, पायलट लैंप आपको मिल जाता है। हेलोजन बल्ब के यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाता है जो कि नॉन फ्लेक्सिबल दिए गए विथ हजार्ड स्विच के साथ। ग्लॉसी ब्लैक कलर का यहाँ पे आपको फ्रंट वाला मडगार्ड मिल जाता है फाइबर बॉडी के साथ। और दोस्तों अगर इसके सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पे आपको टेलीस्कोपिक फॉर्क टाइप के आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं इकतालीस एम एम के, एक सौ तीस एम एम का आपको ट्रैवल मिल जाता है, दोनों और आप रिफ्लेक्टर देख सकते हो। रबर गैटर यहाँ पे आपको मिल जाता है, हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट लगाने की यहाँ पे आपको जगह देखने को मिल जाती है।
और यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी शानदार यहाँ पे आपको मेट ब्लैक कलर फिनिश आपको देखने को मिल जाता है। टायर साइज की बात करें तो इसके फ्रंट में आपको एक सौ दस सत्तर सत्रह के आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं, काफ़ी शानदार सत्रह इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय के साथ। और एलॉय पे आपको रॉयल इनफील्ड की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है। थोड़ा सा यहाँ पे आपको आसमानी कलर का ग्राफिक्स मिल जाता है। तीन सौ एम एम डायमीटर के यहाँ पे आपको डिस्क ब्रेक मिल जाता है, बाइबरी का कैलिपर मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी ब्रेकिंग देता है। जैसा कि दोस्तों ये top model है तो इसमें आपको dual channel A B S मिलता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं इसके पीछे की ओर और बात करते हैं इसके रेयर वाले टायर की। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक सौ चालीस सत्तर सत्रह के आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं, काफ़ी शानदार सत्रह इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय के साथ। और एलॉय पे आप देख सकते हो रॉयल इनफील्ड की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है। थोड़ा सा यहाँ पे आपको आसमानी कलर का वर्क मिल जाता है। टायर की पैटर्न देख सकते हो काफ़ी वाइट टायर आपको मिल जाते हैं। दो सौ सत्तर एम एम डायमीटर की यहाँ पे आपको डिस्क ब्रेक मिल जाती है, बाइबरी का कैलिपर देख सकते हो। ड्यूअल चैनल ए बी एस के साथ ये बाइक आती है। और इसके रेयर में यहाँ पे आपको twin tube emulsion shock absorber with six step adjustable pre loaded type के आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिसे कि आप सिक्स टाइम तक एडजस्ट कर सकते हो। इसके डायमेंशंस की बात करें तो कर्व वेट आपको एक सौ इक्यासी के जी की मिल जाती है, आठ सौ एम एम के यहाँ पे आपको विड्थ मिल जाते हैं। लेंथ आपको दो हज़ार पचपन एम एम का मिलता है और हाइट आपको दस सौ पचपन एम एम का मिल जाता है। बाकी इसके फ्यूल टैंक पे आप देख सकते हो रॉयल इनफील्ड की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है। नीचे में यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी बोल्ड लेटर में यहाँ पे आपको रॉयल का ग्राफिक का वर्क मिल जाता है। तेरह लीटर की कैपेसिटी मिल जाती है। और यहाँ पे आप फ्यूल टैंक पे देख सकते हो काफ़ी शानदार थ्री टोन कलर आपको मिल जाता है। फुल मेटल बॉडी मिल जाता है। फ्यूल टैंक कैप यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि क्रोम के वर्क के साथ मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आपको पिलियन का एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है जिस पे आपको रॉयल इनफील्ड की ब्रांडिंग मिल जाती है। एग्जॉस्ट के ऊपर काफ़ी शानदार यहाँ पे आपको मेटल के मफलर गार्ड मिल जाते हैं। राइडर का एडजस्टेबल फुटरेस्ट देख सकते हो। ब्रेक पैड आपको मिल जाता है और साइड बॉडी पैनल आपको फुल फाइबर बॉडी की मिल जाती है। ग्लॉसी ब्लैक फिनिश आपको मिल जाता है। नीचे में यहाँ पे आप लॉकर देख सकते हो दोस्तों। और इसके इंजन पे आपको रॉयल इनफील्ड की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है। ऑल ब्लैक कलर मिल जाता है। स्पार्क प्लग यहाँ पे आप देख सकते हो। सिंगल पीस हॉर्न के साथ ये बाइक आती है, काफ़ी हेवी क्वालिटी के यहाँ पे आपको क्रैश गार्ड मिल जाते हैं। एक सौ पचास एम एम के आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलते हैं। इंजन और पावर की बात करें तो तीन सौ उनचास दशमलव तीन चार सी सी का single cylinder air and oil cool four stroke S O S C B S six F I engine मिलता है। ये इंजन मैक्सिमम पावर जनरेट करता है बीस दशमलव चार पी एस का इकसठ सौ आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है सत्ताईस एन एम का चार हज़ार आर पी एम पे। फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है और टॉप स्पीड आपको एक सौ चौदह किलोमीटर पर आवर का मिल जाता है। बाकी दोस्तों माइलेज आपको पैंतीस से सैंतीस के एम पी एल की मिल जाती है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं इसके पीछे की ओर। तो सबसे पहले मैं इसके की को ऑन कर देता हूं। तो यहाँ से आप इस बाइक का पूरा रेयर प्रोफाइल का सेटअप देख सकते हो, कुछ इस तरह के मिल जाते हैं। सेम क्लासिक थ्री फिफ्टी वाले आपको टेल लाइट मिल जाते हैं, राउंड शेप के हैलोजन बल्ब के यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाता है विथ हजार्ड स्विच के साथ।
फाइबर बॉडी का मडगार्ड मिल जाता है ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के साथ। नंबर प्लेट लगाने की जगह देख सकते हो, जिसके ऊपर में आपको एल ई डी के लाइट मिल जाते हैं, रिफ्लेक्टर यहाँ पे आप देख सकते हो। सीट कंफर्ट की बात करें तो सिंगल सीट के साथ ये बाइक आती है। कुशन काफ़ी सॉफ्ट आपको मिल जाता है। सात सौ नब्बे एम एम की आपको सीट हाइट मिल जाती है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हो थ्रेड का वर्क भी आपको मिल जाता है। पीछे में आपको रॉयल इनफील्ड की बैजिंग देखने को मिल जाती है। स्प्लिट ग्रैब हैंडल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है मेट ब्लैक कलर फिनिश के साथ। और सीट कॉल पे यहाँ पे आप देख सकते हो ग्लॉसी ब्लैक फिनिश आपको मिल जाती है, जो कि इस बाइक के लुक को काफ़ी प्रीमियम बनाती है। चलिए अब मैं इसके एग्जॉस्ट और इसके इंजन को नोट को आपको चेकआउट करा देता हूँ। तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के नोट को सुन सकते हो। आगे की ओर चले तो यहाँ पे आप इस बाइक के मेन हेडलाइट की रोशनी को आप चेकआउट कर सकते हो। काफ़ी शानदार आपको इस बाइक में रोशनी मिल जाता है। लो बीम और हाई बीम के साथ देख सकते हो, कुछ इस तरह के यहाँ पे आपको लो बीम और हाई बीम मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले मैं इसे बंद करता हूँ और चलते हैं इसके पीछे की ओर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लेडी पिलियन के सेफ्टी के लिए आपको सारी गार्ड मिल जाता है ब्लैक कलर का, और ओपन चैन सेट की आपको कवरिंग देखने को मिल जाती है फाइबर बॉडी के साथ। पिलियन का यहाँ पे आप एडजस्टेबल फुटेज देख सकते हो, जिस पे आपको रॉयल इनफील्ड की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है। राइडर का adjustable footage, five speed gear box के साथ ये बाइक आती है। और इस साइड से भी आपको साइड बॉडी पैनल पर royal Enfield Hunter three fifty की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है। फुल ग्लॉसी ब्लैक फिनिश आपको मिल जाता है और इंजन पे आपको रॉयल इनफील्ड की इधर से भी आपको ब्रांडिंग मिल जाती है। जैसा कि दोस्तों दो हज़ार बाईस से ही कंपलसरी कर दिया गया था सभी बाइकों में साइड स्टैंड कट ऑफ, तो इस बाइक में भी आपको मिल जाता है मेन स्टैंड, यहाँ से आप देख सकते हो। बाकी माइलेज आपको पैंतीस से सैंतीस के एम पी एल की ये बाइक आसानी से निकाल करके दे देगी। टॉप स्पीड आपको एक सौ चौदह किलोमीटर पर आवर का मिल जाता है। और दोस्तों इसके साथ साथ इस बाइक में आपको U S B charging port देखने को मिल जाता है। चलिए दोस्तों फाइनली बात करें इसके प्राइसिंग की, तो जो दो हज़ार तेईस में जो अभी इसकी एक शोरूम कीमत निकल के आ रही है एक लाख इकहत्तर हज़ार नौ सौ रुपीज़ और ऑन रोड जो पड़ने वाली है दो लाख दो हज़ार से लेकर दो लाख चार हज़ार के बीच में। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है Kumar automobile zero mile near new Lilawati hospital Muzaffarpur स्थित शोरूम में। इस शोरूम में आप विजिट कर सकते हो, रॉयल इनफील्ड की किसी बाइक का टेस्ट ड्राइव ले सकते हो। शोरूम की सारी जानकारी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। दोस्तों अगर आप भी अपनी सिटी के ऑन रोड प्राइस जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर और gtt technology channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय।